नमस्कार, मेरे साथ है Aniket Anand. Aniket Anand जो CUET में 800 में से 794.98 मार्क्स लाए हैं। तो अनिकेत, आपका बहुत बहुत स्वागत है, welcome. आपको Resonance परिवार की ओर से बहुत बहुत शुभकामनाएं कि आपने इतना अच्छा स्कोर CUET में किया है।
Thank you sir.
और अनिकेत, इस, हम आपसे जानना चाह रहे हैं कि किस तरह से आपने तैयारी करी CUET की, क्योंकि पहली बार एग्ज़ाम हो रहा था, तो किस तरह से आपने इसकी तैयारी करी, किस तरह से आपने प्रैक्टिस करी, एक बार इसके बारे में हम आपसे जानना चाह रहे हैं।
सर, CUET की तैयारी मैंने सेवेंथ अप्रैल को मैंने फॉर्म भरा था CUET का। फिर उसके बाद ट्वेल्थ अप्रैल से मैंने CUET की अपनी तैयारी शुरू की थी। मैं CBSE board में हूँ तो मैंने कुछ चैप्टर्स पर रखे थे, और लेकिन NCERT में जितने भी चैप्टर्स थे वो सारे चैप्टर्स आने थे। तो मेरे तीन डोमेन थे, तो मुझे इन टोटल 43 चैप्टर्स कवर करने थे। तो सर मैंने सबसे पहले ट्वेल्थ अप्रैल को अपनी CUET की पढ़ाई शुरू की थी। तो सर मैंने सबसे पहले ये किया कि जो डिलीटेड चैप्टर्स थे मेरे CBSE board से, जो मुझे यहाँ पे पढ़ने थे, मैंने उनको पढ़ना शुरू किया। मैंने, मैंने उनके, मैंने उन चैप्टर्स के नोट्स बनाए, उन सारे चैप्टर्स को स्टडी किया। फिर उसके बाद सर मैंने जो मेरे सारे 43 चैप्टर्स हैं उन सबको सर मैंने याद करना शुरू किया, ताकि मैं, ताकि मैं मेमोराइज कर सकूं सबको, मेरे कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो जाएं। तो सर मैंने एक बार पहले याद किया, फिर सर मैंने उसके बाद एमसीक्यू बनाना शुरू किया और मैंने एमसीक्यू बनाए, मैंने टेस्ट सीरीज लगाए मैंने, और फिर उसके बाद सर मैंने दूसरी बार याद करने में गया। इस बार सर मैं अपने शॉर्ट नोट्स से ना याद करके मैंने, मैं सीधा NCERT से लाइन बाय लाइन पढ़ना मैंने शुरू किया। और सर मैंने ये, ये अपने इस प्रिपरेशन में ये नोटिस किया सर कि CUET के लिए डोमेन्स के लिए सबसे इम्पोर्टेंट यही है कि आप NCERT को लाइन बाय लाइन पढ़ लो, क्योंकि अगर आप वो लाइन बाय लाइन पढ़ लेते हो तो आप CUET को कॉम्प्रिहेंसिवली क्रैक कर सकते हो।
बहुत अच्छा अनिकेत, आपने बताया जिस तरह से कि NCERT से आपने कंटिन्यूअसली प्रैक्टिस करी है, आपने NCERT syllabus को फॉलो किया है, साथ ही आपने जो अपने बेसिक्स हैं इनको क्लियर करा है, शॉर्टकट्स पे आप नहीं रहे हैं। तो दूसरा क्वेश्चन जो आता है इसको लेके, वो मैं आपसे पूछना चाहूँगा कि किस तरह का प्रेशर था, क्योंकि CUET का एग्ज़ाम पहली बार हुआ था तो प्रेशर रहता है कि कोई एग्ज़ाम पहली बार होता है तो किस तरह का एग्ज़ाम होगा, क्या होगा, किस तरह से क्वेश्चंस आएंगे, तो किस तरह का प्रेशर था, मैं जानना चाहूँगा एक बार।
सर अब कोई भी कंपटीशन देते हैं तो थोड़ा सा प्रेशर तो रहता ही है और एक सेल्फ डाउट रहता है, लेकिन सर सबसे बड़ी, सबसे जरूरी बात है कि हम इसको मैनेज करें सर, क्योंकि अगर हम प्रेशर को अपने आप हावी, अपने ऊपर हावी होने देंगे तो सर मतलब प्रेशर हमारी पढ़ाई, स्टडीज को भी कहीं ना कहीं अफेक्ट करेगा। तो सर मैंने मतलब सेल्फ डाउट मुझे भी होता था, जैसे जैसे एग्जाम नजदीक आते थे, मेरा पांच अगस्त को पेपर था, तो जैसे जैसे एग्जाम नजदीक आ रहे थे मुझे भी सेल्फ डाउट हो रहा था। लेकिन सर मैंने कहीं ना कहीं मैनेज करने की कोशिश की और मतलब अपने आप को ये समझाया कि अगर मैं मेहनत कर रहा हूँ तो मुझे रिजल्ट जरूर मिलेगा।
बिल्कुल अनिकेत, जैसा कि आपने कहा कि प्रेशर लेने से जो काम नहीं होता, प्रेशर नहीं होना चाहिए। और फिर आपने जो कहा वो बिल्कुल सही कहा कि कोशिश करने वालों की हार नहीं होती, तो निरंतर कोशिश करते रहना चाहिए। मैं जानना चाहूँगा, चूंकि आप फर्स्ट जनरेशन थे जिन्होंने सीयूईटी का एग्ज़ाम पहली बार दिया और गवर्नमेंट कह रही है कि इतने सारे एग्ज़ाम्स जो हैं उनको भी सीयूईटी में मर्ज करेंगे, साथ ही ऐसा है कि नाइन्टीज़ यूनिवर्सिटीज़ ने इस बार पार्टिसिपेट करा था, अब और यूनिवर्सिटीज़ इसमें करना चाह रही है। नौ लाख से ज़्यादा बच्चों ने इस बार पार्टिसिपेट करा था एग्जामिनेशन में, तो आने वाले जो बच्चे हैं उनको आप क्या मैसेज देना चाहेंगे, उनको क्या सजेशन देना चाहेंगे सीयूईटी को लेकर?
मतलब मेरा तो टारगेट DU था, तो मैं DU DU के स्पेसिफिक मैं कुछ बताना चाहता हूँ सर, क्योंकि DU में ज्यादातर कोर्सेज के लिए यही एलिजिबिलिटी है कि आप तीन डोमेन चूज करो और एक लैंग्वेज चूज करो। तो सर अगर डोमेन हमें अच्छे से करना है तो डोमेन के लिए सबसे जरूरी है कि एनसीईआरटी को हम लाइन बाय लाइन पढ़ें। अब वो भले किसी भी स्ट्रीम का सब्जेक्ट हो, लेकिन एनसीईआरटी लाइन बाय लाइन पढ़ना जरूरी है। और सर लैंग्वेज के लिए मुझे मुझे जहां तक मैंने एक्सपीरियंस किया सर कि सवाल प्रैक्टिस करना ज्यादा जरूरी है। English में आप पढ़ने से मुझे कोई ज्यादा फायदा नहीं लगा, मुझे ज्यादा फायदा लगा सवाल प्रैक्टिस करके, क्योंकि उससे मुझे ज्यादा मतलब कॉन्फिडेंस आया और मैंने English मेरा उसी से सही हुआ।
बिल्कुल अनिकेत, आपने जो कहा कि इस, इस फोकस करना चाहिए, हमें रेगुलर फोकस करना चाहिए, एनसीईआरटी को फॉलो करना चाहिए। और जो आप कह रहे हैं कि बेसिक्स और जो हम बात करें कि जो डोमेन सब्जेक्ट्स थे और बेसिक सब्जेक्ट्स थे, तो किस तरह से डोमेन सब्जेक्ट्स और बेसिक सब्जेक्ट्स के लिए आप कुछ बताना चाहेंगे इनके बारे में?
सर डोमेन सब्जेक्ट्स में सीयूईटी में मैंने जहां तक देखा सारे जो सवाल थे वो एनसीईआरटी पे बेस्ड थे, तो अलग अलग डिफिकल्टी लेवल के सवाल होते हैं। अब सर एक कुछ सवाल होते हैं जो सीधा एनसीईआरटी के मतलब सामने से बिल्कुल उठाए होते हैं, और कुछ सवाल सर कुछ सवाल सर ऐसे होते हैं जो कहीं बॉक्स से निकले होते हैं, वो वाले थोड़े ज्यादा डिफिकल्ट होते हैं। तो ऐसे अलग अलग डिफिकल्टी का लेवल होता है। और सर मैंने English में देखा कि English में सर बेसिकली एनटीए एनटीए यही टेस्ट करना चाहती है कि आपको जो लैंग्वेज आप चूज कर रहे हो उसका आपको मतलब बेसिकली नॉलेज है, आपका उस लैंग्वेज पे कमांड है। अगर आपको लैंग्वेज पढ़ने को बोला जाए, बोलने को बोला जाए तो आप कर सकते हो, आपको उसका नॉलेज है।
जी अनिकेत, और एक और सवाल आता है कि आप Delhi University के लिए आपने प्रैक्टिस करी, तो DU के लिए ही आपने कंपटीशन को दिया था, आप DU में ही एडमिशन लेना चाह रहे हैं, और किस किस यूनिवर्सिटी के लिए आपने अप्लाई करा था?
सर मुझे बेसिकली अभी मुझे बीए ऑन हिस्ट्री करना है और उसके बाद मुझे यूपीएससी सीएससी के लिए जाना है। तो सर मैं, मुझे दिल्ली में मतलब मुझे दिल्ली में ही पढ़ाई करनी थी, क्योंकि सर मतलब दिल्ली में मैं एक तो कॉलेजेस बहुत अच्छे हैं, प्लस अगर दिल्ली में मैं आगे कोचिंग भी करना चाहूँ अगर यूपीएससी सीएससी के लिए तो बहुत अच्छे ऑप्शंस हैं दिल्ली के अंदर ही। तो इसीलिए मतलब मैं मैंने दिल्ली के ही कॉलेजेस चूज किए थे। DU मैंने भरा था, जामिया मिलिया इस्लामिया भरा था और doctor B R Ambedkar university जो स्टेट गवर्नमेंट की यूनिवर्सिटी है उसे चूज किया था।
अनिकेत, एक और आखिरी सवाल आपसे, Resonance के बारे में क्या कहना चाहेंगे? Resonance का जो सिस्टम है, Resonance से जिस तरह से आपने पढ़ाई करी, टेस्ट सीरीज ज्वाइन करा, तो Resonance के एक सिस्टम के बारे में क्या कहना चाहेंगे आप?
सीयूईटी का पहली पहली बार कोर्स लॉन्च किया और मैं मैं सर जब मतलब मुझे मैं सवाल सर्च कर रहा था तो पहली बार मैं Resonance के वेबसाइट पे आया और उसके बाद मैंने खरीदा भी। और फिर उसके बाद मैं सबसे अच्छी बात जो सर मुझे लगी, जितने भी फैकल्टी मेंबर्स थे, जितने भी स्टाफ थे, वो बड़े कोऑपरेटिव थे। मतलब मैं मैं जब भी हेल्प मांग रहा था वो मेरी हेल्प कर रहे थे। और सर हर तरह के हर तरह के सब्जेक्ट्स के टेस्ट सीरीज Resonance के पास अवेलेबल हैं, हर तरह के क्या बोलते हैं क्लासेस अवेलेबल हैं, कोर्सेज अवेलेबल हैं हर सब्जेक्ट के लिए। तो ये Resonance ने सीयूईटी के लिए बहुत ही अच्छा शुरू किया है।
बहुत अच्छा लगा अनिकेत आपसे बात करके, जानकर इस बारे में, सीयूईटी के बारे में और जो आपने न्यू जनरेशन को थॉट्स दिए उसके बारे में जानकर। तो थैंक यू अनिकेत। और जब भी आपको ज़रूरत पड़े Resonance की, Resonance आपके साथ था, साथ है और साथ रहेगा। और फिर से आपको बहुत बहुत बधाइयाँ, मैनी मैनी कॉन्ग्रेचुलेशंस कि आपने सीयूईटी में इतना अच्छा स्कोर करा और हमको होप करेंगे कि आपको वही यूनिवर्सिटी मिले जिसके लिए आप अप्लाई कर रहे हैं, जिसके लिए आप एडमिशन लेना चाह रहे हैं। Thank you Aniket, thank you so much.
Thank you sir.